इस बीच बीजेपी सूतरों के हवाले से ये दावा किया जा रहा है कि कॉंग्रेस पार्टी के 8, JDS के 2 और 1 निर्दली समेट कुल 12 विधायक उनके संपर्क में है इस बीच एक और बड़ी खबर जिसका कल होने वाली स्प्रो टेस्ट पर बहुत बड़ा असर पढ़ सकता है आपको बता दे बीजेपी के विधाया केजी बोपईया को गवर्नर ने विधान सभा का प्रोटेम स्पीकर बना दिया है करनाटक के राजपाल वजुभाई बाला ने केजी बोपईया को बिधान सभा का प्रोटेम स्पीकर डेकलेर कर दिया है केजी बोपईया बीजेपी की सरकार के समय करनाटक बिधान सभा के स्पीकर रह चुके हैं लेकिन इस पैसले के खिलाफ अब कॉंग्रिस ने आवाज उठानी शुरू कर दी है क्योंकि कॉंग्रिस पार्टी की तरफ से उनके एक सीनियर लीडर का नाम पहले भेजा गया था लेकिन गवर्नर ने भारती जंता पार्टी के वरिष्ट बिधायक पूर्ड स्पीकर केजी बोपईया को बिधान सभा का प्रोट्रिम स्पीकर निक्ट किया है